इक फौजी का दर्द क्या होता है? दिखाना चाहूंगी उन कुर्सी वालों को एक फौजी की मजबूरी हमें मत छुटी दो मत भता दो बस काम यहीयद करने दो चाहे वेता नाधा करदो पर कुत्तों में गोली भणने दो उन कुत्तों में गोली भड़ने दो हर हर मोदिक, हर घर मोदि ये नारा सिर के पार गया गोई दो कोड़ी का जिहादी एक सैनिक को ठपड शैनिक को ठपड मार गया अरे ठपड खाय हम उन गदह रोके इतने भी मजबूर नहीं हम भारत मा के सैनिक है कोई भारे के मज़दूर नहीं या तो कश्मीर उन्हे देदो आरे सुलच दिल्ली वालो या तो कश्मीर उन्हे देदो या आरपार का काम करो अग सेना को तो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम दिली में आराम करो इस राजनीती ने घाटी को सरदर्द बना कर छोड़ा है भारत के वीर जवानों को ना मर्द बना कर छोड़ा है मां का आजल स्वच रहे हम गागी भी बन सकते है दिली गड़ियों ही मौन रही हम गागी भी बन सकते है एक मां कश्मीर में बिटने वाले अपने फौजी बेटे से कहती है, कि फोन किया माने बेटे को थुने नाग कटाई है, तेरी बहना से सब कहते पुस्दर तेरा भाई है, अरे बेटा, ऐसी भी क्या मजबूरी थी, ऐसी क्या लाचारी थी, कुछ कुत्तों की टोली, तुम सब तुम सब शेरों पर भारी थी गिदर बेटा करके मेरे कोखल जाई है तेरी पहना से सब कहते मुझदर तेरा भाई है वह फौजी अपनी मा की बात सुनके कहता है कि मा इतना फिला चार नहीं था मा मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुपई बहुत जरूरी थी म हमको उनकतारों से बोली का आदेश नहीं है दिली के दर्वारों से गिन गिन कर मैं बदला लूंगा कसम आज ये खाता हूं तू गुडिया से कहते ना बुजदिल उसका भाई है अनौनी होने से पहले फैला दो इन बातों को अगर बहना के सच्छे भाई हो तो बता दो इन